हेलो एवरीवन, इस वीडियो में मैं पटना के परफेक्शन आईएएस के टेस्ट टेन के हिंदी मीडियम के क्वेश्चंस को डिस्कस करने जा रहा हूं। इस वीडियो में मैं 73 से लेकर के लास्ट तक के क्वेश्चन को डिस्कस करूंगा। ये सारे क्वेश्चंस आने वाले BPSC 68th preliminary examination में आप सबको सफल बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे। आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 73, कौन सा देश मई 2022 में कच्चे तेल का भारत का दूसरा सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता बनने के लिए सऊदी अरब को पीछे छोड़ दिया है? वो है रसिया। राइट ऑप्शन ए होगा। यूक्रेन में युद्ध शुरू होने के बाद से ही रूसी कच्चा तेल ब्रेंट के मुकाबले 30 अमेरिकी डॉलर तक छूट पर कारोबार कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संस्था ने 2022 ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट जारी की है? तो वो है UNHCR। UNHCR right option C होगा। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी यूएनएचसीआर ने 2022 ग्लोबल ट्रेंड्स रिपोर्ट जारी की। रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में 100 मिलियन लोग अब अपने घरों को छोड़ने के लिए मजबूर हो गए हैं। यूएनएचसीआर ने दुनिया भर में खाद्य असुरक्षा, जलवायु संकट, यूक्रेन में युद्ध और अफ्रीका से अफगानिस्तान तक अन्य आपात स्थितियों को प्रमुख कारणों के रूप में रेखांकित किया। रिपोर्ट के अनुसार 2021 के अंत तक युद्ध, हिंसा, उत्पीड़न और मानवाधिकारों के हनन से विस्थापितों की संख्या 89.3 मिलियन थी, यानी 89.3 मिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने अंतरिक्ष में सौर ऊर्जा संयंत्र शुरू करने की योजना की घोषणा की है? वो है चीन। राइट ऑप्शन बी होगा। चीन ने घोषणा की है कि वह अद्यतन योजना के तहत 2028 में अक्षय ऊर्जा उत्पादन के लिए अंतरिक्ष में एक सौर ऊर्जा संयंत्र शुरू करने की योजना बना रहा है। इससे पहले चीन ने 2030 तक अंतरिक्ष में एक मेगावाट सौर ऊर्जा स्टेशन स्थापित करने का लक्ष्य रखा था। चीन 400 किलोमीटर की ऊंचाई से अंतरिक्ष से जमीन तक वायरलेस पावर ट्रांसमिशन तकनीक का परीक्षण करने के लिए 2028 में एक उपग्रह लॉन्च करेगा। यह सौर ऊर्जा को माइक्रोवेव या लेजर में परिवर्तित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय भोजन और आतिथ्य मेला आहार 2022 का आयोजन स्थल कौन सा है? तो नई दिल्ली का प्रगति मैदान। नई दिल्ली का प्रगति मैदान, राइट ऑप्शन सी होगा। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी अपेडा, भारत व्यापार संवर्धन संगठन यानी आईटीपीओ के सहयोग से एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला आहार 2022 का आयोजन किया नई दिल्ली के प्रगति मैदान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला विश्व का पहला देश कौन बना है? वो बना है इक्वाडोर। राइट ऑप्शन सी होगा। इक्वाडोर जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला पहला देश बना है। इक्वाडोर एक दक्षिण अमेरिकी देश है। जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है। देश के सर्वोच्च न्यायालय ने एस्ट्रेलिटा नाम के ऊनी बंदर पर केंद्रित मामले के पक्ष में फैसला सुनाया है, जिसे उसके घर से एक चिड़ियाघर में ले जाया गया था, जहां वह सिर्फ एक हफ्ते तक जिंदा रहा और बाद में उसकी डेथ हो गई थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय समुद्री दिवस 2022 का विषय क्या है? तो वो है कोविड नाइन्टीन से परे सतत शिपिंग। राइट ऑप्शन ए होगा। भारत ने 5 अप्रैल को उनसठवां राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया, क्योंकि ये हर साल 5 अप्रैल को पड़ता है अंतर्राष्ट्रीय समुद्री दिवस। इस जब मनाया गया तो उसकी थीम थी sustainable shipping beyond COVID nineteen. Next question, नदी के किस तट पर भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जीएसआई ने भारत का पहला जियो पार्क स्थापित करने की मंजूरी दी है? तो है नर्मदा नदी के तट पर। राइट ऑप्शन डी होगा। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी जीएसआई खान मंत्रालय ने जबलपुर मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी के तट पर लम्हेटा गांव में भारत के पहले जियो पार्क की स्थापना की मंजूरी दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस ई कॉमर्स कंपनी ने भारत में फ्यूचर इंजीनियर प्रोग्राम लॉन्च किया है? तो e commerce company Amazon India ने भारत में अपने वैश्विक कंप्यूटर विज्ञान शिक्षा कार्यक्रम अमेजन फ्यूचर इंजीनियर के लॉन्च की घोषणा की है। यह कार्यक्रम कम प्रतिनिधित्व वाले और कम सेवा वाले समुदायों के छात्रों के लिए गुणवत्तापूर्ण कंप्यूटर विज्ञान शिक्षा और करियर के अवसरों तक पहुंच को सक्षम करेगा। तो अमेजन होगा राइट ऑप्शन बी। अपने लक्ष्य के पहले वर्ष में अमेजन का लक्ष्य भारत के सात राज्यों के 900 सरकारी और सहायता प्राप्त स्कूलों के एक लाख से अधिक छात्र को सीखने के अवसर प्रदान करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के शिक्षा विभाग ने e governance portal Samarth launch किया है? उत्तराखंड। राइट ऑप्शन सी होगा। उत्तराखंड शिक्षा विभाग ने हाल ही में राज्य में शिक्षा प्रणाली को और अधिक पारदर्शी बनाने के लिए समर्थ नाम से एक ई गवर्नेंस पोर्टल लॉन्च किया है। पोर्टल प्रवेश परीक्षा, वेतन, राज्य विश्वविद्यालय और पब्लिक स्कूलों से नियुक्तियों के बारे में जानकारी सहित सभी प्रशासनिक और शैक्षणिक अपडेट अपडेट प्रदान करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में चीतों को फिर से लाने के लिए निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान का चयन किया गया था? तो कूनो राष्ट्रीय उद्यान का चयन किया गया था। राइट ऑप्शन सी होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 17 सितंबर को मध्य प्रदेश के कूनो राष्ट्रीय उद्यान में चीतों के एक समूह को छोड़ा। आठ चीतों, जिनमें से पांच मादा है और वो विंडहोक नामीबिया से ग्वालियर के लिए नामीबिया से ग्वालियर लाई गई थी। ये चीते लाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सेना अपनी पहली महिला ऊंट सवारी दस्ते को तैनात करेगी? सीमा सुरक्षा बल। राइट ऑप्शन बी होगा। बीएसएफ का पहला महिला ऊंट सवारी दस्ता सीमा सुरक्षा बल की पहली महिला ऊंट सवारी दस्ते को राजस्थान और गुजरात में भारत पाकिस्तान सीमा पर तैनात किया जाएगा। यह दल पहली बार एक सितंबर को बीएसएफ स्थापना दिवस परेड में भाग लिया। यह दस्ता दुनिया में अपनी तरह का पहला दस्ता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पूसा नरेंद्र काला नमक जि, जिसका हाल ही में परीक्षण किया गया किस किस्म की आ, किस फसल की किस्म है? तो ये चावल की है, राइट ऑप्शन बी होगा। भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान ने उत्तर प्रदेश में दो नई बौनी किस्मों पूसा नरेंद्र काला नमक सोलह सौ अड़तीस और पूसा नरेंद्र काला नमक सोलह सौ बावन का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है। काला नमक काली भूसी और तेज सुगंध वाली धान की पारंपरिक किस्म है ये। इसे श्रावस्ती के लोगों के लिए भगवान बुद्ध का उपहार माना जाता है। इसे उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र के ग्यारह जिलों और नेपाल में उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिल्ला एक कलां निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो ये कठोर सर्दी से संबंधित है। कहाँ? जम्मू एंड कश्मीर के। राइट ऑप्शन बी होगा। कश्मीर की सबसे कठोर सर्दियों की अवधि चिल्ला एक कला पहलगाम सहित कई स्थानों पर पारा जमाव बिंदु से कई डिग्री नीचे गिरने के साथ शुरू हुई शुरू हुई जिसे रात का न्यूनतम तापमान शून्य से छः दशमलव दो डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीईबीआर रिपोर्ट के अनुसार भारत के किस वर्ष तक दस ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने की उम्मीद है? तो 2035 तक, राइट ऑप्शन ए होगा। Centre for economic and business research CEBR London स्थित एक प्रमुख कंसल्टेंसी फर्म है। इसके अनुसार भारत दो हज़ार सैंतीस तक तीसरी आर्थिक महाशक्ति और 2035 तक 10 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन जाएगा। चीन के संयुक्त राज्य अमेरिका से आगे निकलने की उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीर बाल दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 26 दिसंबर को, राइट ऑप्शन सी होगा। जनवरी 2022 में केंद्र ने घोषणा की कि 26 दिसंबर को गुरु गोविंद सिंह के छोटे बेटों साहिबजादा जोरावर सिंह और साहिबजादा फतेह सिंह की शहादत को वीर बाल दिवस के रूप में मनाया जाएगा। प्रत्येक वर्ष दिसंबर माह में सिख धर्म के लोग दसवें गुरु गोविंद सिंह जी के बच्चों और मां द्वारा किए गए सर्वोच्च बलिदान को चिन्हित करते हैं। शहीदी जोर मेला या शहीदी सभा फतेहगढ़ साहिब में मनाया जाता है, जिसमें लाखों लोग शामिल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोहिणी नैयर पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो सेथरी केम संगतम को, राइट ऑप्शन बी होगा। पूर्वी नागालैंड में 1200 सीमांत किसानों की आय को दुगुना करने में मदद करने वाले सेत्री केम संगतम को ग्रामीण विकास में उत्कृष्ट योगदान के लिए प्रथम रोहिणी नैयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नीति आयोग के उपाध्या उपाध्यक्ष सुमन बेरी ने 40 साल या उससे कम उम्र के व्यक्ति को दिया जाने वाला पुरस्कार प्रदान किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्व खुफिया निदेशालय डीआरआई ने हेरोइन तस्करी को रोकने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो वह है operation gear box, right option A है।
राजस्व खुफिया निदेशालय ने हीरोइन की तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन गियर बॉक्स शुरू किया। कोलकाता कोलकाता बंदरगाह से उनचालीस दशमलव पाँच किलोग्राम वर्जित पदार्थ जब्त किया गया। हीरोइन की जांच की गई और narcotics drug and psychotropic substance act के प्रावधानों के तहत जब्त किया गया। गियर बॉक्स में छिपी दवाओं का पता लगाने के लिए ऑपरेशन गियर बॉक्स चलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने 2023 में नए और पुनर्निर्मित जीवाश्म ईंधन से चलने वाली बिजली उत्पादन इकाइयों के लिए नए उत्सर्जन मानक पेश किए हैं? तो वो है सिंगापुर। राइट ऑप्शन बी होगा। सिंगापुर का ऊर्जा नियामक 2023 में नए और पुनः संचालित पुनः संचालित जीवाश्म ईंधन से चलने वाली बिजली उत्पादन इकाइयों के लिए नए उत्सर्जन मानकों को पेश करेगा। यह उपाय 2030 तक कार्बन डाइऑक्साइड के 60 मिलियन टन के अपने उत्सर्जन लक्ष्य को कम करने की सिंगापुर की योजनाओं का भी अनुसरण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार किस वर्ष जमींदारी उन्मूलन कानून कानून को लागू करने वाला पहला राज्य बना? 1950 में। राइट ऑप्शन ए होगा। बिहार 1950 में जमींदारी उन्मूलन कानून लागू करने वाला पहला राज्य बन गया था। आज़ादी के बाद पहला महत्वपूर्ण कृषि सुधार जमींदारी प्रथा का उन्मूलन था। मुक्त भारत में भूमि सुधारों का प्रमुख उद्देश्य बिचौलियों को खत्म करना और राजस्व व्यवस्था में बदलाव लाना था जो किसानों के अनुकूल हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक मेहता समिति ने पंचायती राज के लिए दो स्तरीय प्रणाली की सिफारिश की। समिति ने निम्नलिखित में से किस पर अधिक बल दिया? तो जिला पंचायत पे सबसे जिला परिषद पे अधिक बल दिया था। राइट ऑप्शन डी होगा। समिति ने सिफारिश की कि एक जिला राज्य स्तर के नीचे लोकप्रिय पर्यवेक्षण के तहत विकेंद्रीकरण के लिए पहला बिंदु होना चाहिए। जिला परिषद को कार्यकारी निकाय होना चाहिए और जिला स्तर पर योजना के लिए जिम्मेदार बनाया जाना चाहिए। विकास कार्यों को जिला परिषद में स्थानांतरित किया जाना चाहिए और सभी विकास कर्मचारियों को इसके नियंत्रण और पर्यवेक्षण में काम करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में निम्नलिखित में से किस बौद्ध संगीति का आयोजन नहीं किया गया था? चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन नहीं किया गया था। चौथी बौद्ध संगीति का आयोजन कश्मीर के कुंडलवन में किया गया था। सो राइट ऑप्शन ए होगा। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व ईसा पूर्व में अजातशत्रु के शासनकाल में राजगृह में किया गया था और उसके अध्यक्ष महाकश्यप थे। द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में कालाशोक के शासनकाल में वैशाली में किया गया था और उसके अध्यक्ष साबाकामी थे। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में किया गया था और उसके अध्यक्ष मोगा मोगालीपुत्तिस थे। चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन ईसा की प्रथम शताब्दी में कनिष्क के शासनकाल में कश्मीर के कुंडलवन में आयोजित किया गया था और उसके अध्यक्ष वसुमित्र थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक पटना और गया शहर किस महाजनपद में सम्मिलित थे? मगध में सम्मिलित थे, राइट ऑप्शन बी होगा। मगध महाजनपद में पटना और गया शहर शामिल थे। मगध पर प्रद्योत वंश, बृहद्रथ वंश, हर्यक वंश और शिशुनाग वंश का शासन था। मगध की राजधानी राजगृह थी। राजगृह का पुराना नाम गिरिव्रज था। राजधानी को बाद में पाटलिपुत्र में स्थानांतरित कर दिया गया था, जो आज का पटना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार राज्य में सिंचाई का प्रमुख स्रोत क्या है? तो वो है नलकूप। राइट ऑप्शन सी होगा। नलकूप राज्य में सिंचाई का प्रमुख स्रोत है, जिससे कुल सिंचित क्षेत्रफल का लगभग तिरसठ दशमलव एक प्रतिशत क्षेत्रफल सिंचित होता है। नलकूपों के बाद नहर का पानी राज्य में कुल सकल सिंचित क्षेत्र का लगभग दस दशमलव सात प्रतिशत प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का पहला राष्ट्रीय कौशल संस्थान कहाँ स्थापित किया जाएगा? दरभंगा में स्थापित किया जाएगा, राइट ऑप्शन डी होगा। यह राष्ट्रीय कौशल विकास का पहला संस्थान होगा जहां लड़कियों और लड़कों को प्रशिक्षित किया जाएगा। इसे सात एकड़ क्षेत्र में स्थापित किया जाएगा। यह संस्थान बिहार सरकार की सात निश्चय योजना भाग दो के अनुरूप स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला बापू टावर निम्नलिखित में से किस स्थान पर बनाया जा रहा है? तो पटना के गर्दनी बाग में बनाया जा रहा है, राइट ऑप्शन डी होगा। टावर आने वाली पीढ़ियों को महात्मा गांधी की विचारधारा और उनके जीवन पर विचार के प्रभाव को समझने में मदद करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौर्य काल में बनी जैन तीर्थंकरों की प्रतिमा बिहार के किस स्थान से प्राप्त हुई है? तो पटना के लोहानीपुर से प्राप्त हुई है, राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मगध के परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? जीवित गुप्त द्वितीय था, राइट ऑप्शन डी होगा। गुप्त शासकों के बाद उनके सामंत कृष्णगुप्त और उनके वंशज आए, जिन्होंने छठी से आठवीं शताब्दी तक मगध पर शासन किया। उसे ही परवर्ती गुप्त यानी बाद का गुप्त कहा जाता है। इस वंश का अंतिम शासक जीवित गुप्त द्वितीय था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट का जन्म पटना में हुआ था? फर्रुख सियर का हुआ था, राइट ऑप्शन डी होगा। वह अजीम उस शान के पुत्र था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंझर कुंड निम्नलिखित में से किस जिले में है? रोहतास में है, राइट ऑप्शन ए होगा। ताराचंडी के पास कैमूर पहाड़ी, रोहतास के कैमूर पहाड़ी पर मंझर कुंड स्थित है। रोहतास की प्रसिद्ध काओ नदी इसी कुंड से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार की शहरी साक्षरता दर कितनी है? तो शहरी साक्षरता दर छिहत्तर दशमलव आठ छः प्रतिशत है, seventy six point eight six percent, right option D होगा। और ग्रामीण साक्षरता कितनी है? ग्रामीण साक्षरता है fifty nine point seven eight percent, उनसठ दशमलव सात आठ प्रतिशत। पुरुष साक्षरता कितना है? Seventy one point two percent. महिला साक्षरता कितना है? Fifty one point five percent. And Bihar की जो टोटल साक्षरता है वो है sixty one point eight percent.
नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का सबसे कम बाल कम बाल यानी जीरो से छः वर्ष तक के बाल लिंगानुपात वाला जिला कौन है? तो वो है वैशाली। वैशाली का बाल लिंगानुपात 904 है और जबकि सबसे ज़्यादा है किशनगंज का 971। राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड द्वारा मई 2022 में जारी नवीनतम आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2021-22 में कौन सा राज्य मशरूम का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है? तो वो है बिहार। राइट ऑप्शन डी होगा। पहले उड़ीसा प्रथम स्थान पे था, अब बिहार हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार कृषि विश्वविद्यालय ने पराली प्रबंधन के लिए किस मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय किया है? तो वो है Rohtas model. Right option D होगा। बिहार कृषि विश्वविद्यालय ने पराली प्रबंधन के रोहतास मॉडल को पूरे राज्य में लागू करने का निर्णय लिया है। इस मॉडल के तहत एस्ट्रावलर नामक मशीन की मदद से उच्च दाब पर पुआल का एक संकुचित बंडल बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनगणना रिपोर्ट 2011 के अनुसार बिहार की जनगणना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? बिहार में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि वाला जिला मधेपुरा है, ये सही है। बिहार में शहरीकरण का प्रतिशत ग्यारह दशमलव तीन है, ये सही है, लेकिन अब बढ़कर के ये हो गया है पंद्रह से ज़्यादा प्रतिशत। राज्य की अट्ठासी दशमलव सात प्रतिशत आबादी गाँवों में रहती है, ये सही है। बिहार की कुल जनसंख्या दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन है, ये भी सही है। तो उपरोक्त सभी सही है, सो राइट ऑप्शन ये हो जाएगा all of the above. Next question, Bihar के निम्नलिखित में से किस जिले में चाय की खेती होती है? तो वो है कटिहार में भी, किशनगंज में भी, अररिया में भी और पूर्णिया में भी, इन सभी में होती है। राइट ऑप्शन ये हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव. चाय की खेती मुख्य रूप से बिहार के किशनगंज में होती है, लेकिन इसके अलावा अररिया, कटिहार और पूर्णिया जिलों में भी छोटे पैमाने पर चाय की खेती होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के निम्नलिखित जिलों का पश्चिम से पूर्व का कौन सा सही क्रम है? तो यदि हम मैप को ध्यान से देखें, बिहार के मैप को, तो सबसे पश्चिम में है वैशाली, उससे पूरब है मधुबनी, उससे पूरब है सहरसा, उससे पूरब है बांका। तो सबसे पश्चिम में है वैशाली, उसके बाद मधुबनी, उसके बाद सहरसा, उसके बाद बांका आता है पश्चिम से पूरब की ओर यदि हम मूव करते हैं तो राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिखों के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना में किस वर्ष हुआ था? सोलह सौ छियासठ में हुआ था, 26 दिसंबर 1666 को। राइट ऑप्शन डी होगा। उनकी माता का नाम गुजरी देवी और पिता का नाम गुरु तेग बहादुर था और गुरु तेग बहादुर नौवें गुरु थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार के लिए किसे डिप्टी दीवान नियुक्त किया था? तो सिताब राय को नियुक्त किया गया था, राइट ऑप्शन बी होगा। सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर की लड़ाई में ईस्ट इंडिया कंपनी की जीत के बाद 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को कंपनी और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच इलाहाबाद की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। इस संधि के तहत कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी मिली। इसके बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मोहम्मद रजा खां को बंगाल का राज्यपाल और सिताब राय को बिहार का राज्यपाल नियुक्त किया था। Next question, Bihar home rule league के अध्यक्ष कौन थे? सरफराज हुसैन खान नहीं थे, सैयद हसन इमाम भी नहीं थे, ब्रजकिशोर प्रसाद भी नहीं थे, राजेंद्र प्रसाद भी नहीं थे, मजहरुल हक थे। तो नन ऑफ the above हो जाएगा, राइट ऑप्शन ई। 16 दिसंबर 1916 को बांकीपुर की एक बैठक में होम रूल लीग की स्थापना का निर्णय लिया गया था। इसके अध्यक्ष मजहरुल हक थे। सरफराज हुसैन खां और पुणेंदु, पुणेंद्र नारायण सिन्हा को उपाध्यक्ष बनाया गया था। होम रूल आंदोलन को गति देने के लिए एनी बेसेंट ने 1918 में दो बार पटना का दौरा की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के किस जिले में पाषाणकालीन गुफा चित्र नहीं मिले हैं? तो नवादा में मिला है, जमुई में भी मिला है, कैमूर में भी मिला है, लेकिन पश्चिम चंपारण में नहीं मिला है। सो राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। पाषाण युग की जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत गुफा चित्रकारी है। ऐसे चित्र बिहार में कैमूर की पहाड़ियों, नवादा और जमुई से प्राप्त हुए हैं। मध्य भारत के गुफा चित्रों और बिहार के गुफा चित्रों में काफ़ी समानता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन वर्तमान में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष हैं? तो वो हैं Awadh Bihari Chaudhary, right option B होगा। बिहार विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी हैं। उन्हें अगस्त 2022 में विधानसभा के सत्रहवें अध्यक्ष के रूप में निर्वाचित किया गया था, निर्वाचित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बिहार का पहला वाटर स्पोर्ट्स जोन अमवा मन पर्यटकों के लिए खोला गया है। यह बिहार के किस जिले में स्थित है? यह बिहार के पश्चिम चंपारण जिले में स्थित है। राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा चुनाव आयोग का कार्य नहीं है? राजनीतिक दलों की मान्यता देना यह चुनाव आयोग का कार्य है। ऑल इंडिया रेडियो पर प्रचार के लिए राजनीतिक दलों को सुविधा प्रदान करना यह भी चुनाव आयोग का कार्य है। चुनाव रद्द करना यह भी चुनाव आयोग का कार्य है। लेकिन चुनाव याचिकाओं के संबंध में सर्वोच्च न्यायालय को सलाह देना ये चुनाव आयोग का कार्य नहीं है। चुनाव आयोग किसको सलाह देता है? चुनाव आयोग सलाह देता है सरकार को, गवर्नमेंट को। तो राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकार की संसदीय प्रणाली का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? तो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है, राइट ऑप्शन बी होगा। आयरलैंड से क्या लिया गया है? डीपीएसपी आयरलैंड से लिया गया है। और आ, समवर्ती सूची का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से। और मौलिक अधिकार, न्यायिक समीक्षा, संविधान की सर्वोच्चता, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, ये सारी चीज़ें जो है यूएसए के कॉन्स्टिट्यूशन से ली गई है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग को शासकीय प्रयोग के लिए कब अपनाया गया था? तो 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को अपनाया गया था। राइट ऑप्शन बी होगा। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को ग्रे, गे, ग्रेगोरियन कैलेंडर ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ देश भर में आधिकारिक उपयोग के लिए आधिकारिक उपयोग के लिए शक संवत पर आधारित एक राष्ट्रीय कैलेंडर को अपनाया गया था। इसका पहला महीना चैत्र है। यह आमतौर पर एक सामान्य वर्ष में 22 मार्च को और एक लीप वर्ष में 21 मार्च को शुरू होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राकलन समिति के संबंध में गलत कथन की पहचान करें, यानी एस्टीमेट कमेटी के संबंध में। इस समिति के सदस्यों की अवधि एक वर्ष होती है, बिल्कुल ये सही है। यह सबसे बड़ी संसदीय समिति है, बिल्कुल ये भी सही बात है। इसमें राज्यसभा के 10 सदस्य होते हैं, नहीं, इसमें 30 सदस्य होते हैं और तीसों जो है लोकसभा से होते हैं। आ, इस समिति में कुल 30 सदस्य है, ये सही है। गलत कौन सा है? देखिए एस्टीमेट कमेटी जो है इसमें 30 मेंबर होते हैं और तीसों जो है लोकसभा से होते हैं। पब्लिक अकाउंट कमेटी में 22 मेंबर होते हैं, 22 मेंबर में से पंद्रह जो है लोकसभा से होते हैं और सात राज्यसभा से होते हैं। एक और कमेटी है, क्या नाम है उसका? कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स, उसमें भी 22 मेंबर्स ही होते हैं, 15 लोकसभा से और 7 राज्यसभा से। और इन सब में से सबसे बड़ी समिति जो है एस्टीमेट कमेटी है, यानी प्राकलन समिति है। तो इसमें से सी गलत है, सो राइट ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रिट अदालत द्वारा उन सार्वजनिक अधिकारियों के खिलाफ जारी किया जाता है जब वे अपना काम ठीक से नहीं करते हैं? तो वह है परमादेश। राइट ऑप्शन सी होगा। इसका शाब्दिक अर्थ है कि हम आदेश देते हैं। यह अदालत द्वारा सार्वजनिक अधिकारियों को उनके कार्यों और उनके कर्तव्यों के बारे में पूछने के लिए जारी किया गया किया जाता किया जाता है और यह एक तरह का कंट्रोल है, नियंत्रण है। यह रिट निजी व्यक्तियों या संस्थाओं और संवैधानिक विभागों आदि के विरुद्ध जारी नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत संघ द्वारा कुछ राज्यों को अनुदान दिया जाता है? तो वो है अनुच्छेद 275, राइट ऑप्शन सी होगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 275 यानी आर्टिकल 275 के तहत कुछ राज्यों को उनकी विशेष जरूरतों को पूरा करने और विकास कार्यों को गति देने के लिए केंद्र सरकार द्वारा अनुदान प्रदान किया जाता है। और 280 में क्या है? इसमें फाइनेंस कमीशन के बारे में है। दो सौ अस्सी के तहत हर पाँच साल में राष्ट्रपति द्वारा एक फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति केंद्रीय मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है? तो वह है बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम। राइट ऑप्शन बी होगा। भारत के संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर में प्रावधान है कि राष्ट्रपति को उनके कार्यों पर सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री के नेतृत्व में एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य है, जबकि चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति एक बार फिर मंत्रिपरिषद की सलाह को पुनर्विचार के लिए वापस भेज सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने के लिए संविधान द्वारा अधिकृत किया गया है? राष्ट्रपति को अधिकृत किया गया है, राइट ऑप्शन ए होगा। उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या बढ़ाने का अधिकार राष्ट्रपति को संविधान द्वारा दिया गया है। राष्ट्रपति उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश से, से भी उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में कार्य करने का कार्य करने का अनुरोध कर सकते हैं। उच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय होता है। राष्ट्रपति भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से उच्च न्यायालय के किसी भी न्यायाधीश को आ, किसी अन्य उच्च न्यायालय में स्थानांतरित कर सकते हैं। ये सारी शक्तियाँ राष्ट्रपति को दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय है, यानी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी कौन सी है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग नहीं है, विधि आयोग भी नहीं है, नीति आयोग भी नहीं है, लेकिन राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक निकाय है। राइट ऑप्शन ए होगा यहाँ पे। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के गठन का प्रावधान है। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन नवासीवें संविधान संशोधन अधिनियम यानी eighty ninth constitutional amendment act 2003 द्वारा किया गया है। पहले अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए केवल एक ही आयोग था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे सार्वजनिक धन का संरक्षक कहा जाता है? कैग को कहा जाता है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक को। राइट ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षुद्र ग्रह किन दो ग्रहों के बीच में स्थित है? तो मंगल और बृहस्पति के बीच में स्थित है, यानी मार्स एंड जुपिटर के बीच में। राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रोड के ऊपर के भाग को कहा जाता है? तो क्रोड के ऊपर भाग को मेजोस्फीयर कहा जाता है। मेजोस्फीयर मेंटल के क्षेत्र को संदर्भित करता है जो कोर के ठीक ऊपर स्थित होता है। सो राइट ऑप्शन ए होगा। लिथोस्फीयर का मतलब होता है स्थल मंडल। एस्थेनोस्फीयर क्या है? एस्थेनोस्फीयर जो है अपर मेंटल है, अपर मेंटल का जो भाग है। और बैरी स्फीयर क्या है? ये बैरी स्फीयर सेंट्रल कोर को कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार है? तो उड़ीसा में सबसे बड़ा भंडार है, राइट ऑप्शन ए होगा। बॉक्साइट का उपयोग मुख्य रूप से एलुमिना और एल्युमिनियम बनाने के लिए किया जाता है। बॉक्साइट मूल रूप से हाइड्रेटेड एल्युमिनियम ऑक्साइड है। उड़ीसा में बॉक्साइट का सर्वाधिक संचित भंडार है। उत्पादन के मामले में भी उड़ीसा पहला राज्य है, पहले स्थान पे है। गिनी में दुनिया में बॉक्साइट का सबसे बड़ा भंडार है, जबकि उत्पादन में प्रथम स्थान ऑस्ट्रेलिया का है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैंग्रोव वन क्षेत्र भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार मैंग्रोव वन क्षेत्र का जो क्षेत्रफल है वो है उनचास सौ बानवे यानी चार हज़ार नौ सौ बानवे किलोमीटर स्क्वायर किलोमीटर, जो कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का जीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत है। भारत में मैंग्रोव से आच्छादित चार सबसे बड़े जो राज्य या फिर संघ शासित प्रदेश हैं वो है, फर्स्ट पे है पश्चिम बंगाल, उसके बाद गुजरात है, उसके बाद अंडमान और निकोबार है और देन आंध्र प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बादल उच्च ऊंचाई 8000 से 12000 मीटर पर बनते हैं। वे पंख जैसे दिखाई देने वाले पतले और अलग अलग बादल होते हैं। इनका रंग हमेशा सफ़ेद होता है। यह कथन संबंधित है तो पक्षाभ बादल से, पक्षाभीय बादल से ये संबंधित है, राइट ऑप्शन ए होगा। पक्षाभ बादल बर्फ के क्रिस्टल के ऊंचे बादलों की एक प्रजाति है। पक्षाभी बादल आमतौर पर सफ़ेद रेशों के साथ नाजुक और पतले होते हैं। पक्षाभी बादल आमतौर पर तब उत्पन्न होते हैं जब गर्म शुष्क हवा ऊपर उठती है, ऊंच ऊंचाई पर उच्च ऊंचाई पर पथरीले या धातु के धूल कणों पर जलवाष्प जमा करती है, तब ये बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब बड़ी आधुनिक मशीनों की सहायता से बड़े आकार के जोतों पर कार्य किया जाता है तो वह कृषि कहलाती है, विस्तृत कृषि कहलाती है, राइट ऑप्शन ए होगा। व्यापक कृषि यानी विस्तृत कृषि में बड़ी आधुनिक मशीनों की सहायता से बड़े आकार के जोतों पर कृषि कार्य किया जाता है। इसमें मानव श्रम कम होता है लेकिन प्रति व्यक्ति उत्पादन की मात्रा अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चक्रवात के संबंध में निम्नलिखित में से गलत कथन को पहचानें, गलत कथन का चयन करें। बिली बिली नाम के चक्रवात उत्तर पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में आते हैं, ये सही है। चक्रवात में हवा की दिशा दक्षिणी गोलार्ध में वामावर्त होती है। वामावर्त का मतलब क्या हुआ? आ, जो है डायरेक्शन ऑफ विंड जो है वो एंटी क्लॉकवाइज होता है सदर्न हेमिस्फीयर में। सदर्न हेमिस्फीयर यानी दक्षिणी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज होता है, न कि क्लॉकवाइज। तो ये स्टेटमेंट तो गलत है और यही चुनना है, राइट ऑप्शन बी होगा। इसमें हवा बाहर से अंदर की ओर चलती है, ये सही है। चक्रवात के केंद्र में निम्न दाब पाया जाता है, ये भी सही है। तो गलत कौन सा है? बी है। एंटी क्लॉकवाइज होती है सदर्न हेमिस्फीयर में और क्लॉकवाइज होती है नदर्न हेमिस्फीयर में।
कैरेबियन सागर और अटलांटिक महासागर में आने वाले जो तूफान हैं, चक्रवात है, वो हरिकेन कहलाते हैं। पश्चिम अफ्रीका और दक्षिण संयुक्त राज्य अमेरिका में आने वाला बाउंडर कहलाता है, यानी हरिकेन कहलाता है। और उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया में आने वाला बिली बिली हिंद महासागर यानी इंडियन ओशियन में आने वाला चक्रवात कहलाता है, यानी साइक्लोन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? R M Amundsen. R M Amundsen, right option C होगा। आर एम अमुंडसेन दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे। रॉबर्ट पीरो जो है उत्तरी ध्रुव की खोज किया था इन्होंने। कोलंबस पश्चिमी द्वीप समूह की खोज किया था और आ, कप्तान कुक हवाई द्वीप के समूह को खोज किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहकारी क्षेत्र में भारत का सबसे बड़ा उर्वरक कारखाना कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश के फूलपुर में स्थित है, राइट ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बोअर जनजाति किस देश में पाई जाती है? दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है, राइट ऑप्शन बी होगा। दक्षिण अफ्रीका में बोअर जनजाति पाई जाती है। मसाई जनजाति पूर्वी अफ्रीका यानी केन्या में पाई जाती है। और कालाहारी में बुशमैन नामक जनजाति पाई जाती है। न्यूजीलैंड में माओरी नामक जनजाति पाई जाती है। बिंदीबू नाम की जनजाति पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित विद्वानों में से किसने समाजवादी अर्थव्यवस्था की अवधारणा प्रतिपादित की थी? कार्ल मार्क्स ने, राइट ऑप्शन सी होगा। समाजवादी अर्थव्यवस्था की अवधारणा जर्मन दार्शनिक कार्ल मार्क्स द्वारा प्रतिपादित की गई थी। दास कैपिटल उनकी प्रसिद्ध पुस्तक है। समाजवादी अर्थव्यवस्था में सरकार मांग, आपूर्ति, मूल्य और उत्पादन को नियंत्रण करती है, नियंत्रित करती है। समाजवादी अर्थव्यवस्था को नियोजित अर्थव्यवस्था भी कहा जाता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था की अवधारणा 1917 की बोल्शेविक क्रांति के बाद तत्कालीन सोवियत संघ यानी रूस में दिखाई दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मानव विकास सूचकांक का आधार नहीं है? तो मानव विकास सूचकांक में जीवन प्रत्याशा है, शिक्षा है और आय है, लेकिन गरीबी नहीं है। सो राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। मानव विकास सूचकांक की अवधारणा वर्ष 1990 में अर्थशास्त्री महबूब उल हक और उनके सहयोगियों द्वारा की गई थी। मानव विकास सूचकांक के तहत तीन चर शामिल होते हैं। कौन कौन से? जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और आय। मानव विकास सूचकांक 1990 से हर साल मानव विकास रिपोर्ट के तहत यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस समिति के सुझाव पर भारत सरकार द्वारा न्यूनतम समर्थन मूल्य की शुरुआत की गई थी? दंतवाला समिति की। दंतवाला समिति, राइट ऑप्शन सी होगा। दंतवाला समिति के सुझाव पर भारत सरकार ने एमएसपी देना शुरू किया। कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश पर सरकार द्वारा भारत में तेईस फसलों के लिए एमएसपी की घोषणा की जाती है, जबकि कुल केंद्र सरकार दो अन्य फसलों के साथ 25 कृषि फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित करती है। एमएसपी केंद्र सरकार द्वारा साल में दो बार रबी और खरीफ फसलों के लिए दिया जाता है। एमएसपी की घोषणा की जाती है साल में दो बार रबी और खरीफ के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राजकोषीय नीति के उपकरणों में शामिल नहीं है? राजकोषीय नीति के जो चार साधन हैं वो हैं कराधान, सार्वजनिक ऋण, सार्वजनिक व्यय और नई मुद्रा जारी करना। ये चारों हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा राजकोषीय नीति के उपकरणों में शामिल नहीं है? तो नन ऑफ the above हो जाएगा, ये सभी शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुद्रास्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उच्च मुद्रास्फीति प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के प्रवाह को कम करती है, आ, ये सही है। मुद्रास्फीति भारतीय बाजारों में विदेशी मुद्रा की क्रय शक्ति को कम करती है, ये भी सही है। महंगाई की स्थिति में निर्यात बढ़ता है, नहीं आयात बढ़ता है, तो ये गलत है। और उपरोक्त में से कौन सा कथन असत्य है? तो तीन जो है असत्य कथन है, थर्ड, तो केवल तीन, राइट ऑप्शन बी होगा। मुद्रास्फीति का तात्पर्य लंबी अवधि में सामान्य मूल्य स्तर में वृद्धि से है। जब कीमतों का सामान्य स्तर लगातार बढ़ने लगता है तो इसे मुद्रास्फीति की अवस्था कहा जाता है। उच्च मुद्रास्फीति यानी हाई इन्फ्लेशन प्रत्यक्ष विदेशी निवेश के प्रवाह को कम कर देती है, क्योंकि उच्च मुद्रास्फीति इनपुट की लागत, इनपुट कॉस्ट को बढ़ा देती है, इनपुट कॉस्ट, इनपुट की लागत को बढ़ा देती है। मुद्रास्फीति भारतीय बाजारों में विदेशी मुद्रा की क्रय शक्ति को भी कम कर देती है। उच्च मुद्रास्फीति निर्यात को कम करती है और आयात को बढ़ाती है। तो फ्रेंड्स, ये रहा पटना के परफेक्शन आईएएस के टेस्ट टेन के हिंदी मीडियम के क्वेश्चन का डिस्कशन। आप बने रहिए इस चैनल के साथ, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.